दोस्तों, सूखे मेवे यानी ड्राई फ्रूट्स का उपयोग पूरी दुनिया के साथ साथ हमारे देश में भी बहुत अधिक मात्रा में होता है। ड्राई फ्रूट किसी एक फल का नहीं होता, बल्कि ऐसे कई सारे फल हैं जिनको हम सूखे मेवे के रूप में खाते हैं। Kaju, Badam, Pista आदि उनमें प्रमुख हैं। सूखे मेवे का उपयोग हम मिठाइयों, पकवानों और तरह-तरह के व्यंजनों में करते हैं। ये खाने में स्वादिष्ट तो होते ही हैं, साथ ही ये हमारे सेहत के लिए भी बेहद लाभकारी होते हैं। इस वीडियो में हम भारत में ज़्यादातर उपयोग होने वाले सूखे मेवे के फायदे के बारे में भी आपको बताया है। तो दोस्तों, आई भारत में सबसे अधिक उपयोग होने वाले 10 सूखे मेवे के नाम और उनके लाभ के बारे में जानते हैं। नंबर वन में है Kaju या कैशू। भारत में यदि ड्राई फ्रूट्स या सूखे मेवे का नाम लिया जाए तो उसमें Kaju सबसे पहले आता है। शायद Kaju भारतीयों का सबसे पसंदीदा मेवा है और यहाँ लोग इसे बड़े ही चाव से खाना पसंद करते हैं। किडनी की आकृति वाला ये मेवा एक बीज है जो कि Kaju पेड़ के फलों से निकलता है। Kaju खाने में स्वादिष्ट होता है और इसे अलग-अलग प्रकार की मिठाई, पकवान आदि में भी मिलाया जाता है। स्वादिष्ट होने के साथ ही ये हमारे सेहत के लिए भी बेहद फायदेमंद है। Kaju खाने से याददाश्त बढ़ता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है। ये प्रोटीन का बढ़िया स्रोत है और इससे शरीर को अच्छी ऊर्जा मिलती है। इन सब के अलावा इसके और भी कई सारे फायदे हैं, जैसे कि वजन घटाने में मदद करता है, खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, हृदय रोगों के जोखिम को कम करता है। नंबर दो में है बादाम या आलमंड। भारत में Kaju के बाद बादाम सबसे प्रसिद्ध सूखा मेवा है। लोग अक्सर दिमाग तेज करने और याददाश्त बढ़ाने के लिए बादाम खाने की सलाह देते हैं। आयुर्वेद में बादाम को दिमाग और नसों के लिए लाभकारी बताया गया है। इसमें vitamin E, calcium, potassium, iron, magnesium, phosphorus आदि भी पाए जाते हैं। ये बादाम के पेड़ के फल का बीज होता है। बादाम के ऊपर एक कठोर छाल होता है जिसे निकाल दिया जाता है और अंदर के बीज को बेचा जाता है जो कि दिखने में गेरुआ रंग का होता है। बादाम दो प्रकार के पाए जाते हैं, एक मीठा बादाम और दूसरा कड़वा बादाम। जो बादाम आप खाते हैं मीठा बादाम है और यदि आप बादाम तेल का उपयोग करते हैं तो वह तेल आमतौर पर कड़वे बादाम से निकाला जाता है। दोस्तों, बादाम खाने के कई फायदे होते हैं, जैसे कि दिल को स्वस्थ रखता है, वजन को सामान्य बनाए रखने में मदद करता है, त्वचा और बालों को स्वस्थ रखता है, ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित करता है। नंबर तीन में है मूंगफली या पीनट्स। मूंगफली पौष्टिक तत्वों से भरपूर होता है। भारत में मूंगफली बड़ी आसानी से और कम कीमत में मिल जाता है, इसलिए इसे गरीबों का Kaju भी कहा जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि मूंगफली में मांस, दूध, अंडे, मछली आदि से भी अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। लोग अक्सर मूंगफली को भूनकर खाते हैं क्योंकि इससे इसका स्वाद और बढ़ जाता है।
भुनी हुई मूंगफली स्वादिष्ट होने के साथ ही खनिज और विटामिन से भरपूर होती है और इससे किसी भी मांस की तुलना में कहीं अधिक पोषक तत्व मिलता है। मूंगफली पाचन शक्ति बढ़ाने में भी कारगर है। मूंगफली में प्रोटीन, विटामिन ई, बी तथा के होते हैं। ये शरीर को अच्छा पोषण प्रदान करते हैं। मूंगफली खाने के कई फायदे होते हैं, जैसे कि मूंगफली खाने से दिल से संबंधित बीमारियों का खतरा कम हो जाता है, त्वचा को कोमल और नम बनाए रखता है। मूंगफली खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। नियमित सेवन से शरीर में खून की कमी नहीं होने देता। नंबर चार में है Kishmish या रेजिन्स। सूखे हुए अंगूर को ही Kishmish कहा जाता है। वहीं बड़े अंगूरों से बने हुए Kishmish को मुनक्का भी कहा जाता है। ये सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। Kishmish में कई पोषक तत्व होते हैं, जिसमें विटामिन, मिनरल्स, आयरन और फाइबर शामिल हैं। इसमें कैल्शियम भी पाया जाता है और इसी वजह से इसे खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं और इसके साथ ही ये दांतों को मजबूत और स्वस्थ बनाता है। Kishmish को खीर, मिठाई और पकवान आदि में भी मिलाया जाता है। इस काम के लिए ज्यादातर गोल्डन कलर के Kishmish का उपयोग किया जाता है। Kishmish खाने के कई फायदे होते हैं, जैसे कि वजन घटाने में मदद करता है, कब्ज और एसिडिटी को दूर करता है, एनीमिया को ठीक करने में मदद करता है। नंबर पाँच में है Pista या पिस्ताचियो। Pista एक प्रकार का फल है और इस फल के ऊपर एक बाहरी सेल बना होता है जिसे हटाकर खाया जाता है। ये नट न केवल खाने में स्वादिष्ट होते हैं बल्कि हमारे शरीर के लिए सुपर हेल्दी भी होते हैं। Pista अक्सर सलाद, आइसक्रीम और अन्य बेक्ड फूड्स में अत्यधिक उपयोग किया जाता है। Pista में प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स जैसे कॉपर, जिंक और फास्फोरस आदि पाए जाते हैं जो कि हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। Pista हमारे शरीर को ऊर्जा तो देते ही हैं, साथ ही यह वजन घटाने के लिए सबसे फायदेमंद फूड्स में से एक है। Pista में vitamin A, vitamin E, vitamin C, vitamin B, vitamin K पाया जाता है। इसके अलावा एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि हमारे सेल्स को डैमेज होने से बचाते हैं। Pista खाने के कई लाभ होते हैं, जैसे कि मधुमेह को रोकता है, वजन कम करने में मदद करता है, खराब कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। नंबर सिक्स में है खजूर या डेट्स। खजूर एक प्रकार का मीठा फल है जिसे ड्राई फ्रूट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है और खजूर में iron, minerals, calcium, amino acid, phosphorus और विटामिन जैसे पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसका रोजाना सेवन करने से हमें कई सारे फायदे होते हैं। खजूर खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं, रात में अच्छी नींद आती है, कब्ज एसिडिटी से राहत मिलता है, आंखों की रोशनी को तेज करता है। ये शरीर में आयरन की मात्रा को पूरा करता है। रोज सुबह खाली पेट खजूर खाने से शरीर को तुरंत एनर्जी मिलती है और इससे शरीर की कमजोरी दूर होती है।
वजन बढ़ाने के लिए खजूर को दूध के साथ खाना चाहिए। खजूर में कोलेस्ट्रॉल नहीं होता, फैट की मात्रा भी कम होती है। नियमित सेवन से कोलेस्ट्रॉल नियंत्रित रहता है। खजूर खाने के कई फायदे हैं, जैसे कि वजन कम करने में मदद करता है, हीमोग्लोबिन के स्तर को बढ़ाता है, शरीर की ऊर्जा को बढ़ाता है, आंत को स्वस्थ बनाता है। नंबर सात में है Supari या बीटल नट्स। भारत में Supari का भी बहुत ही अधिक उपयोग किया जाता है। हालांकि ये अन्य ड्राई फ्रूट्स की तरह नहीं है, इसे पकवानों में, मिठाइयों आदि में नहीं मिलाया जाता है। अधिकतर लोग इसे पान के साथ खाना पसंद करते हैं। भारतीय संस्कृति और परंपरा के अनुसार पूजा पाठ और किसी शुभ कार्य के लिए पान का पत्ता और उसके साथ Supari का उपयोग किया जाता है। Supari का पेड़ तार और नारियल के पेड़ जैसा होता है। जिस कठोर Supari का उपयोग हम करते हैं वह दरअसल Supari के फल का बीज होता है। Supari का सेवन करने से पेट की समस्या जैसे कब्ज, अपच आदि में लाभ मिलता है। Supari हमारे दांतों के कैविटी को खत्म करता है और दांतों के पीलेपन को भी दूर करता है। Supari खाने के कई फायदे होते हैं, जैसे कि सीमित मात्रा में चबाने से दांतों की कैविटी की समस्या नहीं होती है। ये मुंह को सूखने नहीं देता, पीठ दर्द को कम करता है, दांतों के पीलापन को कम करता है। नंबर एट में है Chhuhara या ड्राई डेट्स। Chhuhara खजूर का ही दूसरा रूप है। जिस तरह से अंगूर को सुखाकर Kishmish बनाया जाता है, वैसे ही खजूर को सुखाकर Chhuhara बनाया जाता है। ये खजूर से ज्यादा सख्त और कठोर होता है। Chhuhara भी कई सारे पोषक तत्वों का भंडार है। इसमें कार्बोहाइड्रेट, शुगर, फाइबर और प्रोटीन के अलावा copper, potassium, magnesium, manganese, iron, phosphorus, calcium जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये हमारी त्वचा को स्वस्थ बनाता है, फ्री रेडिकल्स को कम करता है और चेहरे की झुर्रियों को दूर करता है। इसे खाने से शरीर में तुरंत ऊर्जा का संचार होता है। इससे मांसपेशियों को मजबूती मिलती है और हड्डियां मजबूत होती हैं। ये बालों के लिए भी लाभकारी है। Chhuhara खाने के कई फायदे हैं, जैसे कि त्वचा को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है, मांसपेशियों को मजबूत बनाता है, रूखे बालों की समस्या को ठीक करता है, शरीर को ऊर्जा देता है। नंबर नाइन में है सूखी Khubani या ड्राइड एप्रिकॉट। Khubani एक बीज वाला फल है जो कि दिखने में पीला और लाल होता है। इसे अंग्रेजी में एप्रिकॉट के नाम से जाना जाता है। इसका स्वाद खट्टा मीठा होता है। सूखी Khubani को भारत के पहाड़ी इलाकों में बादाम, Akhrot की तरह ही एक खुश्क मेवा समझा जाता है। सूखी Khubani कई प्रकार के महत्वपूर्ण पोषक तत्वों से भरपूर होती है। इसमें protein, carbohydrate, calcium, iron, fibre, vitamin A, vitamin C शामिल हैं जो सेहत के लिए लाभकारी होते हैं। ये आंखों को स्वस्थ बनाता है, हड्डियां मजबूत करता है, कब्ज दूर करने में सहायक है, त्वचा संबंधित समस्याओं में यह लाभकारी है। इसे खाने से वजन भी नियंत्रित रहता है।
सूखी Khubani खाने के कई फायदे होते हैं, जैसे कि आंखों को स्वस्थ बनाता है, त्वचा को स्वस्थ रखता है, एनीमिया में लाभकारी है, हड्डियों के लिए फायदेमंद है। और लास्ट है नंबर टेन, Anjeer या ड्राई फिग्स। Anjeer बहुत ही पुराना फल है जो कि कई सौ सालों से धरती पर पाया जाता है। जब ये फल सूख जाता है तो इसे सूखे मेवे के रूप में उपयोग किया जाता है। इसे आप फल और ड्राई फ्रूट दोनों के रूप में खा सकते हैं। Anjeer एक बेहद मीठा फल है क्योंकि इसमें नेचुरल शुगर की मात्रा बहुत होती है और सूखे हुए Anjeer में शुगर की मात्रा और अधिक होती है। ये एंटीऑक्सीडेंट का भी बेहतरीन सोर्स है, जिस वजह से ये हमें सेहतमंद रखने में मदद करता है। Anjeer में विटामिन ए, बी, सी, के और calcium, iron, magnesium, potassium, zinc, copper और मैंगनीज जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। अस्थमा, हाई ब्लड प्रेशर, दिल को स्वस्थ बनाने, हड्डियां मजबूत करने व पेट से जुड़ी तमाम समस्याओं को ठीक करने के लिए Anjeer का सेवन करना चाहिए। Anjeer खाने के कई फायदे होते हैं, जैसे कि हड्डियों के स्वास्थ्य में सुधार करता है, कैंसर कोशिकाओं के विकास को रोकें, रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करता है, वजन घटाने में मदद करता है। आपको ड्राई फ्रूट्स या सूखे मेवे के नाम और लाभ की ये जानकारी कैसी लगी, हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हमने आपको ड्राई फ्रूट्स या सूखे मेवे खाने के बारे में विस्तार में जानकारी दी है। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो इसको अपने दोस्तों और अपने रिश्तेदारों के पास शेयर जरूर करें ताकि उनकी भी जानकारी में इजाफा हो सके। अगर आप ऐसे ही इन्फॉर्मेशन जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और यूट्यूब का नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। धन्यवाद।